हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो में स्टूडेंट cppnet 2020 संयुक्त पैरामेडिकल फार्मेसी एवं नर्सिंग प्रवेश परीक्षा 2020 बैच में डिग्री एंड डिप्लोमा कोर्स में UP UMS Uttar Pradesh university of medical science saifai etawah paramedical college में तो counselling अभी चल रही है। तो counselling में आज हो गया 18 जनवरी है। तो 18 जनवरी की counselling के बाद हम लोग देखेंगे कि कितनी वैकेंट सीटें अभी बची हुई हैं, किस कोर्स में कितनी सीटें बची हुई हैं डिप्लोमा और डिग्री कोर्स में। तो अगर कल के स्टूडेंट, जो भी स्टूडेंट कल आने वाले हैं counselling कराने के लिए, तो उन सभी स्टूडेंट के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए देखते हैं कि कल कौन से स्टूडेंट की counselling होने वाली है। तो ये देख लीजिए स्टूडेंट, लास्ट में आप आएँगे, स्क्रॉल करते हुए नीचे आएँगे तो ये देख लीजिए लिखा है 19 तारीख को मंगलवार को counselling होने वाली है और एडमिशन भी हो जाएगा। counselling के बाद आप एडमिशन भी करा सकते हैं। तो कल वाले में कौन स्टूडेंट आने वाले हैं, केवल उप श्रेणी वाले आएँगे जिसके पास ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट होगा, चाहे E W S means general के पास ये सर्टिफिकेट होता है, physical handicap, freedom fighter, ex army के ओवरऑल रैंक 1201 से लेके अंतिम पात्र रैंक तक के पंजीकृत अभ्यर्थी, एस टी श्रेणी के ओवरऑल रैंक 1201 से अंतिम पात्र रैंक तक के पंजीकृत अभ्यर्थी उपस्थित होंगे। तो ये जिसके पास ये होगा सर्टिफिकेट वो स्टूडेंट आ सकते हैं। तो ये देख लीजिए, एस टी अनुसूचित जनजाति, ई डब्ल्यू एस का आर्थिक रूप से कमज़ोर, पी एच फिजिकल हैंडीकैप, दिव्यांग, एफ एफ स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित और यक्स आर्मी भूतपूर्व सैनिक के पुत्र या पुत्री। तो ये इन सबका कल counselling होने वाली है। तो चलिए देखते हैं कि कितनी सीटें आज counselling के बाद बची हुई हैं डिप्लोमा एंड डिग्री कोर्स में। और आप लोग अगर देख लीजिए counselling कराने के बाद मिलने के चांस किस स्टूडेंट की कितनी सीटें हैं, किसको मिलेंगी। तो चलिए देखते हैं आज के counselling के बाद 18 जनवरी के बाद कितनी सीटें बची हुई हैं। तो ये, ये स्टूडेंट चार्ट है आज 18 जनवरी का जो एडमिशन हो चुका है, counselling में कितनी सीटें बची हुई हैं किस कोर्स में, तो ये देख लीजिए कितनी सीटें टोटल बची हुई हैं। तो फर्स्ट से शुरू करते हैं, बी एम एल टी से शुरू करते हैं। बी एम एल टी जो होती है डिग्री कोर्स है। डिग्री कोर्स में 60 सीटें थीं, इसमें 30 सीटें जनरल you are unreserved seat थी, 30 सीटें। इसमें अगर बी एम एल टी में अगर कोई स्टूडेंट लेना चाहता है और फिजिकल हैंडीकैप जनरल का स्टूडेंट होगा तो 2 सीटें अभी खाली हैं और यू आर फ्रीडम फाइटर की 1 सीटें खाली हैं। तो स्टूडेंट बी एम एल टी की हम लोग देख चुके हैं। इसमें देख लीजिए ओ बी सी सीट कितनी है, 16 सीटें हैं जो कि ओ बी सी ओपन में सब खत्म हो गई हैं। अगर बी एम एल टी स्टूडेंट को चाहिए तो ओ बी सी फिजिकल हैंडीकैप की 1 सीटें बची हुई हैं और एस टी एससी की कितनी सीटें थी? तेरह सीटें थी, जिसमें एससी पीएच की पीएच की एक सीटें बची हुई है और एसटी की एक सीटें थी जो कि अभी बची हुई है, ओपन में भी बची हुई है। नेक्स्ट सेकंड नंबर पे देखते हैं बीपीटी फिजियोथेरेपिस्ट का कितना टोटल डिग्री कोर्स है, साठ सीटें हैं, जिसमें तीस सीटें अनरिजर्व सीट थी, तीस सीटें थी, जिसकी जनरल ओपन की कोई सीटें नहीं बची हुई हैं। ईडब्ल्यूएस की चार सीटें बची हुई हैं और बीपीटी कोर्स के लिए जनरल फिजिकल हैंडीकैप की दो सीटें बची हुई हैं और यू आर फ्रीडम फाइटर की जनरल की एक सीटें बची हुई हैं और एक्स आर्मी की कोई सीट नहीं है। और फिर बीपीटी के लिए ओबीसी में सोलह सीटें थी, जिसमें ओबीसी ओपन में कोई सीट नहीं बची है। ओबीसी फिजिकल हैंडीकैप में एक सीटें बची हुई हैं और तेरह सीटें एस एससी की थी, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल कास्ट की थी, जिसमें दस सीटें एसटी ओपन की अभी बची हुई है। काफ़ी सीटें अभी एससी की फिजियोथेरेपी बीपीटी में बची हुई है और एससी फिजिकल हैंडीकैप की एक सीटें बची हुई हैं और एसटी कैटेगरी में एक सीटें अभी बची हुई है ओपन में। तो नेक्स्ट देखते हैं, थर्ड नंबर पे दिया गया है B R I T radiological imaging की साठ सीटें डिग्री कोर्स था, डिग्री कोर्स है, साठ सीटें हैं, जिसमें तीस सीटें अनरिजर्व की तीस सीटें थी, जिसमें अभी बी आर आई टी की चार सीटें ई डब्ल्यू एस की बची हुई हैं जनरल की, और दो सीटें ये फिजिकल हैंडीकैप की बची हुई हैं, एक सीटें फ्रीडम फाइटर की बची हुई है, एक सीटें एक्स आर्मी की बची हुई है। सोलह सीटें ओबीसी की थी, जिसमें ओबीसी फिजिकल हैंडीकैप की ओनली एक सीटें बची हुई हैं, तेरह सीटें एससी की थी, जो कि अभी एक सीटें ओनली फिजिकल हैंडीकैप एससी की बची हुई है, और एसटी की एक सीटें थी, जो कि अभी एक सीटें बची हुई है। नेक्स्ट फोर्थ नंबर पे देखते हैं बी ऑप्टोमेट्री। बी ऑप्टोमेट्री की देख लेते हैं, साठ सीटें डिग्री कोर्स है, अनरिजर्व की तीस सीटें थी, जनरल में देख लेते हैं ओपन में कोई सीट नहीं बची हुई है, छः सीटें ई डब्ल्यू एस के लिए अभी कौन सा कोर्स के लिए बी ऑप्टोमेट्री की छः सीटें बची हुई हैं, यू आर फिजिकल हैंडीकैप की दो सीटें बची हुई हैं, फ्रीडम फाइटर की एक सीटें बची हुई हैं और यू आर जनरल की एक्स आर्मी की एक सीटें बची हुई हैं। सोलह सीटें थी ओबीसी सीट के लिए, उसमें ओपन में कोई सीट नहीं बची हुई है, ओबीसी फिजिकल हैंडीकैप की एक सीटें बची हुई हैं। तो एससी कैटेगरी में तेरह सीटें थी, जो कि नौ सीटें अभी वो एससी ओपन की बची हुई है, एक सीटें फिजिकल हैंडीकैप की बची हुई है और एसटी की कैटेगरी की एक सीटें थी, जो कि एक सीटें अभी बची हुई है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं बी फार्मा, पाँचवें नंबर पे बी फार्मा डिग्री कोर्स है, डिग्री कोर्स साठ सीटें हैं, जिसमें तीस तीस सीटें अनरिजर्व की थी जनरल की, जो कि अभी इसमें जनरल में ओपन में कोई सीटें नहीं बची हुई हैं। ई डब्ल्यू एस में दो सीटें बची हुई हैं, यू आर फिजिकल हैंडीकैप में जनरल में दो सीटें और फ्रीडम फाइटर में एक सीटें बची हुई हैं, एक्स आर्मी में भी एक सीटें। ओबीसी में सोलह सीटें थी, जो कि कोई सीट इसमें नहीं बची हुई है, एक सीटें ओबीसी फिजिकल हैंडीकैप की बची हुई है। किस कोर्स के लिए? बी फार्मा के लिए। और बी फार्मा के लिए एससी कैटेगरी में थर्टीन तेरह सीटें थी, जो कि एससी ओपन में कोई सीट नहीं बची हुई है। अगर एससी फ़िज़िकल हैंडीकैप के लिए, बी फार्मा के लिए एक सीटें बची हुई हैं। एसटी सीट कितनी थी? एक सीटें थी, जो कि अभी एक बची हुई है बी फार्मा के लिए। छठवें नंबर पे क्या है? छठवें नंबर पे आप बीएससी नर्सिंग है, जो कि पहले ही दिन सब समाप्त हो गई थी, कुछ सीटें बची हुई हैं। देख लेते हैं कितनी सीटें। डिग्री कोर्स है, इसमें तीस सीटें अनरिजर्व जनरल की थी, जो कि ये ओपन में जनरल की सीटें ख़त्म हैं, इसमें सभी ख़त्म है। अगर जनरल स्टूडेंट फ़िज़िकल हैंडीकैप है तो दो सीटें अभी बची हुई हैं। फ्रीडम फाइटर की एक सीटें बची हुई हैं। सोलह सीटें थी किसकी? ओबीसी सीट थी, जिसमें कोई सीट बची हुई नहीं है, तो सभी फिलअप हो गई हैं। तेरह सीटें एससी कैटेगरी की थी, जो फिजिकल हैंडीकैप एससी कैटेगरी का एक सीट अभी किसमें बीएससी नर्सिंग में बची हुई है, और एसटी में एक सीट थी जो कि फिल हो गई है, कोई सीट नहीं बची हुई है। नेक्स्ट में देख लेते हैं आठ सातवें नंबर पे कौन सा है? जीएनएम है, नर्सिंग का कोर्स है। ये भी जीएनएम में साठ सीटें टोटल थी, नर्सिंग का डिप्लोमा डिग्री है, इसमें तीस सीटें अनरिजर्व की थी, जो कि अभी काफ़ी सीटें जीएनएम में ईडब्ल्यूएस की कितनी सीटें, काफ़ी क्या तीन सीटें बची हुई हैं, और फिजिकल हैंडीकैप जनरल की दो सीटें बची हुई हैं, फ्रीडम फाइटर की एक सीटें बची हुई हैं, और सोलह सीटें ओबीसी की थी, जो कि एक सीटें बची हुई हैं। ओबीसी फिजिकल हैंडीकैप की जीएनएम में एक सीटें बची हुई हैं। एससी में आप बात करेंगे तेरह सीटें हैं, तेरह सीटें में ओनली एससी फिजिकल हैंडीकैप की एक सीटें बची हुई है। जनरल अगर एसटी की बात करेंगे जीएनएम के लिए तो एक सीटें थी एसटी के लिए, जो कि अब वो फिलअप हो गई हैं, वो भी नहीं बची हुई है। नेक्स्ट पे आठवां नंबर पे देखेंगे, आठवां नंबर पे diploma in health worker ANM, जो ओनली गर्ल्स के लिए है, ओनली लड़कियों के लिए होता है। नर्सिंग का कोर्स डिप्लोमा कोर्स है, जिसमें पचास सीटें थी, पच्चीस सीटें जो थी अनरिजर्व की थी, पच्चीस सीटें जनरल में, जो कि अभी पाँच सीटें बची हुई हैं। अगर जिसके पास ई डब्ल्यू एस कोटा होगा एन एम के पास, ए एन एम कोर्स के लिए, वो भी लड़कियों के लिए, तो पाँच सीटें बची हुई हैं। और जनरल में फिजिकल हैंडीकैप की एन एम के लिए एक सीटें बची हुई हैं, फ्रीडम फाइटर की एक सीटें बची हुई हैं, और एक्स आर्मी की एक सीटें बची हुई है। बात करेंगे एन एम में ओबीसी की कितनी सीटें थी, तेरह सीटें थी, जो कि एकदम ओबीसी ओपन में फुल हो गई हैं। ओबीसी पीएच में एक सीटें बची हुई हैं। एससी की बात करेंगे एनएम में ग्यारह सीटें थी, जिसमें तीन सीटें अभी भी बची हुई हैं ओबीसी ओपन में, और ओबीसी नहीं एससी की बात कर रहे हैं, एससी में तीन सीटें बची हुई हैं, एससी फिजिकल हैंडीकैप की एक सीटें बची हुई हैं, एसटी में अभी एक सीटें बची हुई हैं। नेक्स्ट की बात करेंगे हम, नौवां नंबर है diploma, diploma in OT technician. जो भी जो इसमें डिप्लोमा डिग्री है, इसमें ओटी काफ़ी जल्दी फिलअप हो गया। तीस सीटें थी, तीस सीटें में पंद्रह सीटें जनरल ओपन अनरिजर्व की थी, जिसमें तीन सीटें अभी बची हुई हैं, ई डब्ल्यू एस की बची हुई हैं जनरल में, जनरल फिजिकल हैंडीकैप की एक सीटें बची हुई हैं, और नौ सीटें थी किसकी, ओबीसी सीट की थी नौ सीटें, जिसमें कोई सीट बची नहीं है। ओटी टेक्नीशियन में सभी सीट फुल हो गई हैं और एससी में छः सीटें थी जो सभी फुल हो गई हैं और एसटी की कोई सीट नहीं थी, कोई सीट नहीं फिलअप हुई। नेक्स्ट में देखेंगे डी ऑप्टोमेट्री, ऑप्टोमेट्री का डिप्लोमा कोर्स बीस सीटें थी, दस सीटें अनरिजर्व की सीट थी, जिसमें ओपन में जनरल ओपन में दो सीटें बची हुई हैं, ये आप लोग देख सकते हैं। और जो इसके पास जनरल ईडब्ल्यूएस कोटा होगा, दो सीटें बची हुई हैं, किसके लिए? डी ऑप्टोमेट्री के लिए। और फिजिकल हैंडीकैप जनरल में एक सीटें बची हुई हैं, छः सीटें ओबीसी की थी, जिसमें छः की छः अभी बची हुई हैं ओबीसी ओपन में। तो नेक्स्ट में हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट में एससी के लिए कितनी सीटें थी? चार सीटें थी, जो कि चार की चार अभी बची हुई हैं। नेक्स्ट में देखते हैं DPT physiotherapy, diploma in physiotherapy में कितनी ट्वेंटी सीटें हैं, जिसमें दस सीटें यू आर अनरिजर्व जनरल की हैं और जिसमें ओपन में जनरल की कोई सीट नहीं बची हुई है, दो सीटें हैं किसके लिए? यू आर मतलब ई डब्ल्यू एस के लिए दो सीटें बची हुई हैं, फिजिकल हैंडीकैप की जनरल में एक सीटें बची हुई हैं, छः सीटें ओबीसी की थी, जो कि ओबीसी ओपन में दो सीटें अभी बची हुई हैं, चार सीटें एससी की थी, चार की चार अभी बची हुई हैं। तो ये आप लोग अब चलिए ग्यारह नंबर पे कौन सा कोर्स है? ग्यारह नंबर पे कोर्स है डिप्लोमा इन फिजियोथेरेपी, डीपीटी ये हो गया। डीपीटी की बीस सीटें थी, दस इसमें देख लीजिएगा कितनी बची हुई हैं। और DDT diploma in dialysis technician में बीस सीटें थी, दस सीटें इधर, ये दो सीटें यहाँ बची हैं, एक सीटें इधर, तो छः सीटें किसकी थी? ओबीसी की थी, और जिसमें पाँच सीटें अभी बची हुई हैं और एससी में चार सीटें अभी बची हुई हैं और एसटी में कोई सीट थी ही नहीं। तेरह नंबर पे दिया गया diploma in CT scan technician में बीस सीटें थी, टोटल दस सीटें यू आर जनरल की थी अनरिजर्व की, जिसमें दो सीटें फिजिकल हैंडी ई डब्ल्यू एस की, एक सीटें फिजिकल हैंडीकैप जनरल की और छः सीटें ओबीसी की थी, जिसमें पाँच सीटें अभी बची हुई हैं। और एससी की बात करेंगे तो चार सीटें अभी बची हुई हैं, जो कि चारों की चार बची हुई हैं, एसटी में कोई सीट नहीं थी। नेक्स्ट में चौदह नंबर पे DCT diploma in cardiology technician बीस सीटें थी, टोटल बीस सीटें डिप्लोमा डिग्री है, इसमें डिप्लोमा डिग्री नहीं डिप्लोमा कोर्स है, इसमें दस सीटें जो हैं जनरल की अनरिजर्व की थी, जो कि ओपन में जनरल की कोई सीट नहीं बची हुई है, दो सीटें ये देख लीजिएगा, एक सीटें इधर बची हुई हैं और छः सीटें थी ओबीसी की, जिसमें कोई सीट नहीं है और चार सीटों में तीन सीटें भी एससी कैटेगरी की बची हुई हैं, एसटी में कोई सीट नहीं है। नेक्स्ट में पंद्रह नंबर पे देख लेते हैं डीएमआरआई, ये भी काफ़ी स्टूडेंट, ये इसका भी डिमांड रहता है डिप्लोमा में, तो ये भी काफ़ी सीट, पंद्रह सीटें टोटल हैं, आठ सीटें जिसमें अनरिजर्व सीट थी और इसमें एक सीटें ओनली ई डब्ल्यू एस की बची हुई हैं और चार सीटें ओबीसी की थी, दो सीटें ओबीसी ओपन में बची हुई है और एससी की बात करेंगे तीन सीटें थी, जो कि तीन सीटें अभी बची हुई हैं ओपन में।
और एस टी की कोई सीट है ही नहीं। नेक्स्ट में सोलह नंबर पे देख लेंगे diploma in emergency and trauma care में तीस सीटें थी, जिसमें पंद्रह जनरल ओपन की थी और जो ओ you are open में तीन सीटें बची हुई हैं, ई डब्ल्यू एस में तीन सीटें बची हुई हैं, फिजिकल हैंडीकैप में एक सीटें D E T C T की बची हुई हैं, तो नौ सीटें ओ बी सी की थी जो कि नौ की नौ अभी बची हुई हैं, छः सीटें एस सी की थी जो कि छः की छः बची हुई है। लास्ट देखते हैं सत्रह नंबर पे diploma in blood transfusion technician में पंद्रह सीटें थी, आठ सीटें जो कि you are मतलब जनरल अनरिजर्व की आठ सीटें थी, तीन सीटें बची हुई हैं। तो आप लोग ये देख लीजिएगा और टोटल जितने हैं स्टूडेंट कल आप लोग counselling करा लीजिए, जो भी स्टूडेंट्स जो भी सीट मिलेगा अपना देख लीजिएगा, उसी के हिसाब से जो बेस्ट कोर्स होगा अपना चुन लीजिएगा। तो कल तो ई डब्ल्यू एस और physical handicap, ex army, freedom fighter का ही counselling होने वाला है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में कल मिलेंगे। और स्टूडेंट मेरे चैनल पे नेक्स्ट ईयर काफ़ी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी इसकी तैयारी कराई जाएगी अच्छे से, इस ईयर कराई गई थी, काफ़ी स्टूडेंट ने सिलेक्शन लिया है। तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करें और नेक्स्ट ईयर के लिए अच्छी से तैयारी कराई जाएगी। जितने भी नर्सिंग पैरामेडिकल फार्मेसी यूपी में जितने जितनी भी जगह होती है, बीएचयू हो गया, लखनऊ हो गया, फिर कानपुर हो गया, सभी जगह कराई जाएगी। तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। Thank you, धन्यवाद।